P W D राज्यमंत्री सुरेश राठखेड़ा ने गांव में बिताई रात अलाव पर चर्चा कर जानी ग्रामीणों की दिक्कतें। shivpuri बोहरी विधायक एवं मध्य प्रदेश सरकार में लोक निर्माण विभाग के राज्य मंत्री सुरेश राठखेड़ा ने शुक्रवार को छर्च का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने करोड़ों रुपयों के विकास कार्यों का भूमि पूजन कर भैंसरावन में रात्रि विश्राम किया। राज्य मंत्री ने रात्रि चौपाल लगाकर अलाव तापते हुए ग्रामीणों से चर्चा कर उनकी दिक्कतों को जाना। ग्रामीणों के बीच रहकर खेती किसानी की बात कर उनकी समस्याएं सुनी। इस दौरान उन्होंने ग्रामीणों के घर पर ही भोजन किया और वहीं रुक कर रात बिताई। सुबह उठकर सैर पर निकले और ग्रामीणों से उनका हालचाल जाना। धार्मिक कार्यक्रम में ग्रामीणों के साथ जमकर झूमे राज्य मंत्री। रात्रि विश्राम के दौरान गांव के मंदिर पर आयोजित धार्मिक कार्यक्रम में शामिल होकर राज्य मंत्री सुरेश राठखेड़ा ग्रामीणों के संग धार्मिक भजनों पर जमकर झूमे। राज्य मंत्री को अपने बीच सहज रूप से पाकर ग्रामीण प्रफुल्लित नजर आए। रात्रि विश्राम कार्यक्रम के संबंध में जानकारी देते हुए राज्य मंत्री सुरेश राठखेड़ा ने बताया कि आपका सेवक आपके द्वार कार्यक्रम के तहत रात्रि विश्राम कार्यक्रम की शुरुआत की गई। मंत्री ने कहा कि रात्रि चौपाल लगाकर अलाव पर चर्चा कर ग्रामीणों से उनकी समस्याओं को सुना और समझा, जिससे उनकी समस्याओं का बेहतर समाधान कर सकूं। दो वर्ष कोरोना की वजह से ग्रामीणों से मेलजोल नहीं हो सका था, इसलिए घर घर जाकर लोगों से मुलाकात कर रहे हैं।
आज आपने रात्रि विश्राम का अपना एक पहर चालू किया है, जिसमें आप आज, कल और आने वाले समय में भी आपके कई प्लान्स बन रहे हैं रात्रि विश्राम को लेके। एक अचानक हम लोगों को जानकारी लगी जिसके कारण हम तत्काल यहाँ पहुंचे। तो क्या क्या प्लानिंग है आपकी? दिन में भी तो आप लोगों की समस्याएं सुन सकते हैं, आखिर एकदम रात्रि विश्राम का ही प्लान क्यों?
देखो, मन में आया कि आपका सेवक आपके द्वार, और सेवक का हमेशा कर्तव्य और धर्म होता है कि अपनों के बीच में बैठ के कुछ आनंद ही अलग है। अभी आपने अलाव पे देखा था कैसे लोग बैठे थे, और अलाव पे एक अपना घर परिवार की चर्चा करते हैं, और वहाँ जाता हूँ और बैठता हूँ तो बड़ा ज्ञान मिलता है उन लोगों से, क्या क्या इस गांव की समस्या है। आज रात्रि विश्राम मैंने इसलिए किया कि एक घर रुकूंगा, सुबह तीन चार घर जाऊंगा, घूमने जाऊंगा, चाय पीऊंगा, कहीं नाश्ता करूंगा, कहीं मेरे आदिवासी परिवार में जाऊंगा, उन बहनों की चाय पीऊंगा तो उनका टेस्ट कुछ अलग ही आता है। जब परिवार का सदस्य परिवार में आता है तो हटके उसका आनंद अलग ही होता है। इसलिए मेरे मन में ख्याल आया, इसलिए मैंने प्रण किया है कि मैं अपने परिवार के लोगों में अधिक समय बिताऊं, क्योंकि दो साल कोरोना के कारण मैं भ्रमण नहीं कर पाया था, गांव में नहीं विश्राम किया था, इसलिए अब कोरोना का संकट इस देश और प्रदेश से गायब है, इसलिए हमारे मन में भाव है। और अभी एक मन में भाव और आया है, आज ही आया कि बहुत जल्दी हम चार या पाँच दिन में खाटू श्याम बाबा की यात्रा निकालेंगे, गांव-गांव जाऊंगा, घर घर जाएंगे, और पूरी भाजपा के कार्यकर्ता मेरे साथ चलेंगे। उसका एक आनंद अलग ही आएगा, गाते बजाते, और जो भी हमको उसका दान मिलेगा उस दान को लेके, पूरी टीम को लेके और खाटू श्याम महाराज के दर्शन करेंगे, और जो चढ़ावा आएगा उसको जाके वहाँ अर्पण करेंगे, प्रभु के चरणों को नमन करेंगे, उसका आनंद एक अलग ही होता है। इसलिए मेरे मन में भाव आया।